एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना कोई कठिन काम नहीं है। इसके लिए सबसे ज़रूरी है एक अच्छे स्टडी प्लान की, जो पढ़ाई करने का सबसे बेस्ट तरीका है। जब हम पढ़ाई करते हैं तो हमें कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जैसे कई बार हमें कुछ विषय कठिन लगने लगते हैं। कभी कभी किसी टॉपिक को समझने में दिक्कत होती है। कई बार हम पढ़े हुए चीज़ों को भूल जाते हैं और कभी कभी हमारा पढ़ाई में मन नहीं लगता है। इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए एक बेहतर स्टडी प्लान की ज़रूरत होती है, जिससे आप अपने करियर में बड़े आसानी से सफलता पा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट की। अच्छे से पढ़ाई करने के लिए पहले आप अपने सिलेबस को अच्छे से स्टडी कर लें और उसी के अनुसार टाइम टेबल बनाएं और आप हर सब्जेक्ट के लिए ऐसा ही करें ताकि आपका हर सब्जेक्ट में अच्छे से पकड़ बनी रहे। हमारा दूसरा पॉइंट है ध्यान लगाना। आपके लिए ध्यान लगाकर पढ़ना बेहद ज़रूरी है। बेहतर स्टडी के लिए हर टॉपिक को ध्यान से पढ़ें। आप कोई भी टॉपिक को पढ़ने से पहले ये सोच लें कि आपको ये टॉपिक किसी को बिना किताब के समझाना है, तो आप इसे बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। इसके लिए आप एकांत में बोल बोल कर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है शॉर्ट नोट्स बनाएं। जब आप समझ जाएं कि किस टॉपिक को कितना टाइम देना है तो उसके बाद आप उस टॉपिक के शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं, जिसमें कम से कम उस विषय के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। शॉर्ट नोट्स बना के पढ़ने का फ़ायदा ये है कि आपको रिवीजन करने में बहुत ही आसानी होती है और बहुत कम टाइम लगता है और आप पढ़ने में बोर भी नहीं होगे और आपको यह लगने लग जाएगा कि आप बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ पा रहे हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है रिवीजन, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एग्ज़ाम से पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी रिवीजन करना होता है। एग्ज़ाम से पहले आप यह तय कर लें कि इन दिनों सिर्फ और सिर्फ रिवीजन ही करना है। इसके लिए आपके द्वारा बनाए गए शॉर्ट नोट्स बहुत ही हेल्पफुल होंगे। कई सारी चीज़ें ऐसी होती है जिसे सिर्फ आप एग्ज़ाम से पहले पढ़ते हैं और वही चीज़ एग्ज़ाम में आने के बाद आप उसे भूल जाते हैं।
इस गलती से बचने के लिए एग्ज़ाम से पहले आपको उसे कई बार रिवीजन करना होगा, जिसे आप उसे कोई भी कंडीशन पे ना भूलें। अब हम बात करते हैं कि टफ सब्जेक्ट को कब याद किया जाना चाहिए। जिस समय आप सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक फील करते हो, उस समय कठिन चीज़ों को समझने का प्रयास करना चाहिए। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कब एनर्जेटिक फील करते हो। कई लोग सुबह ज़्यादा एनर्जेटिक फील करते हैं और कई लोग रात में। तो आपको ये पहचानना होगा कि कब आपको पढ़ना अच्छा लगता है, कब आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करते हो। और उस समय आप कोई भी टफ सब्जेक्ट को पढ़ोगे तो वो आसानी से याद हो सकता है, क्योंकि आप उस समय पूरे जोश में रहेंगे। तो दोस्तों, आज के इस video में इतना ही। अगर video अच्छी लगी हो तो Like,Share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.